हेलो दोस्तों, हम लोग अब next करेंगे blood relation, blood relation में हम लोग start कर रहे हैं, आज देखना, blood relation के का definition क्या है, कि ये, देखना एक बार, जिए क्या है, blood relation में क्या बोलता है, person, इसका definition होता है, A person who is related to another by birth rather than by marriage तो बोल रहा है किसी person से relation होता है एक दूसरे के by birth जन्म से न की marriage साधी होने के बाद उसका original दिया आता है जन्म वाला है ना किसी को हम लोग अब देखते हैं इसके basics क्या है वो आप बताते हैं देखो चीजिये है क्या इस तरह से हाँ देखो आपका रिलेशन देखो ब्लेड रिलेशन ना ब्लेड रिलेशन प्लेड रिलेशन आपका दो तरह से होता है एक रिलेटेट तू पैटर्नल साइड रिलेटेट तू पैटर्नल साइड पैटर्नल साइड एक होता है रिलेशन रिलेशन आप मैटर्नल साइड रिलेशन आप मैटर्नल साइड रिलेड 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 पादर्स का अब पादर्स से चीज़े क्या बनती है पादर्स देखो पादर्स का फादर ग्रेंड फादर होते हैं पादर की मदर ग्रेंड मदर होती है पादर का ब्रदर अंकल होता है चाचा होते हैं पादर का सिस्टर आंटी होती है चाची जिसको बोलते हैं है ना और sister, bua, auntie, उनको भी auntie इंगी बोलते हैं, bua अगर हो गई हिंदी में, है न, uncle, children, cousin, uncle के जो बच्चे होंगे, उनको cousin कहेंगे, ठीक है, वही हो गया, uncle के बच्चे और aunt के बच्चे एक ही cousin हो गया, aunt of husband, uncle, auntie के जो husband होते हैं, uncle का रहते हैं, इसी तरह से हम लोग पढ़ेंगे, अब maternal वाला, maternal वाला देखो, यह भी वही बात है, इसमें क्या है, चीजें, इसमें बोल रहा है कि, अब इसको हम हटा देता है, mother का related, maternal side में देखो, mother's father, mother's के जो पापा है, maternal grandfather होता है, mother's mother, maternal grandmother, नानी इसको बोलते हैं, mother's brother, maternal uncle, mama हो गया, mother's sister, auntie, मौसी जिनको बोलते हैं, maternal uncle, wife of maternal uncle, maternal auntie, mommy, children of maternal uncle, cousin, उनके जो बच्चे होंगे, मामा के, वो भी cousin होंगे, बाई बान होंगे, जो भी, तो यह आपका relation हो गया, एक और जो होता है, शादी के बाद चीजें बतलती हैं, उसमें देखो क्या होता है, जैसे, हाँ, देखो, अब देखो, यह grandfather, son, father और अंकल हो गया, grandfather के यह हो गया चीजें, यहां से देखो, यह से तो जानते हैं हैं लोग, शिक्स बॉल, son वाला देखते हैं लोग, यह, son wipes, son, son का जो wife होता है, नहीं है देखो, son का wife जो होता है, doubter in law, son की wife जो होती है, बेटा की, पत्नी, उसको हम लोग क्या कहते हैं, बेटा की पत्नी को, बहु हो गई ना, घर की, तो doubter in law बोलेंगे, doubter husband, बेटी की, husband, son in law, दमाज इसको बोलते हैं, wife, sister, sister in law, brother, son, nephew, brother, son क्या हो गया, nephew, भतीजा जिसको बोलते हैं, brother, daughter, niece, uncle, aunt, son, and daughter, cousin, मतलब uncle के यार आंटे के जो लड़का और लड़की होंगे, उनको cousin बोलेंगे, sister, husband, sister, husband को brother in law, sister, husband को brother in law बोलते हैं, brother, wife को sister in law, brother के wife को sister in law, grandsons, grand doubters, doubters, great grand doubters होता है, आना, great grandsons, या great grand doubters, doubters, उसको बैटी, great grand doubters हो गया, ठीक है, इस तरह से, अब हम लोग आ जाते हैं, question पे, question पे आते हैं, और चीजों को यही है, आपको वहाँ जब समझाएंगे, तो आपको सब्सक्री समझ में आ जाएंगी, basic से यही था, अब आ जाते हैं हम लोग, question पे, question है, आपका first question, question पर्स्ट question बोल रहा है देखो, exercise का 12.8, बोल रहा है ना, की चीज़े हैं, अब देखो, male को हम लोग क्या लिखेंगे ना, male को, कोई भी male अगर है, तो उसको हम positive से denote करते हैं, कोई भी अगर female है, तो उसको negative से, ठीक है, अगर कोई merit couple है, जिसको इस तरह से करते हैं, जिस तरह से, ठीक है, ये ध्यान रखना, merit couple को ऐसे, दोनों तरफ से हम लोग कर देएंगे, arrow लगा देएंगे, ठीक है, अब देखो, चीज़े, अब बोलता है, first question है, की A is brother, A is B brother, B का भाई है, B का भाई है कौन? A, तो भाई है, तो positive होगा, यानि की male होगा, C जो है, A is mother, A की मा है कौन? C, मा है, तो नेगेटिव होगा, फिमेल होगे, C जो है, A की मा है, D जो है, C का पादर है, आपका, D जो है, C का पादर है, C का पादर है, यानि यह D होगया, अब पादर है, तो positive मेल होगा, E जो है, B का son है, E जो है, B का son है, son है, बेटा है, तो यह positive होगा, है ना? How is D, D, related to A, A का D कौन है? A का D कौन है, जो हैं लिखेगा है, इस D, उसके बारे हैं पूछ रहा है, उससे relation, A का D कौन है, यह इसका भाई है, भाई इसकी, क्या नाम है, यह इसकी, यह इसकी मम्मी है, मम्मी के पापा है, यह इसके नाना हो गया, है ना? ग्रैंड, नमबर C हो गया, आपको एक चीज, हम आपको बता देते हैं, यह तो आपका कोशन आणसर हो गया, फस्ट का, लेकिन एक चीज और आपको हम बताते हैं, किसी चीज को कैसे करोगे, तो देखो, सबसे पहले ना, जेनरेशन लिखते हैं, जैसे मान लो, जैसे मान लो, कि आपको, आप मान लो कोई अमीत है, अमीत है, अमीत का भाई, ब्रदर, ब्रदर इधर ही होगा, इसके लेबल में जो जो आएंगे, ब्रदर हो गया, सिस्टर हो गया, इसकी वाइप हो गया, इसके लेबल में जो जो आएंगे, इसके बराबर में, वाइप हो गई, भाई बहान, वाइप हो गई, यह सब इसके एक लेबल में है, एक बराबर है, अब इसके पापा, पापा का जनरेशन बदल रहा है न, पापा हो गए, यह फादर हो गए, इसकी फादर लिखना है, आंटी हो गई, आंटी हो गई, यह एक जनरेशन में हो गया, ठीक है, फादर, मदर, अंकल, आंटी, बुवा, यह सब, एक मतलब पापा वाला रिलेशन उपर जाएगा, अब दादा जी वाला, थर्ड जनरेशन हो जाएगा यह, दादा जी हो गए, ग्रेंड फादर, उना नानी, यह सब, है न मामा वाले इस वाले कैटेग्री में आये अब इनका बेटा, Amiid का बेटा, son, doubter, है न, कि इसकी भाइजी, niece, बातिजी, कणरे नेफ्यू, niece, यह सब चीजे, बlung प्रेज़ा बतेजी भांजा भांजी सब इसी करेगड़ी में आएंगे कि लो होगय है न अब इनका चीज एक और और स्टेभा गाहरे घुने और संधी गाहरे घीग हो जायेंग के लिक यह टैना यह लो कॉल नहींड पर अपने लेबल का एक तरफ मम्मी पापा वाला में एक तरफ इसके आदाजी वाला में एक तरफ दैबलो एक तरफ सेम से बेडल में होंगा है इसी यह लेको में हम लोग करते C जो है A का पादर है C जो है A का पादर है पादर है तो मेल होगा positive होगा and D जो है C की sister है C की sister है D C की sister है D और sister है तो negative होगी फिर बोलता है E is the D mother और D की माँ है कौन D की माँ है E D की माँ है E माँ है तो negative होगी how is B, B कौन है B पूछ रहा है related to E related to E related to E E E का B कौन है B कौन है देखो E से यह इसकी ममी है देखो यह इसकी भाई है यह इसके पापा है पापा के बहन है पापा के बहन है तो यह इसके क्या है भभाव की मा इनने कि इसके मम्मी है की इसका मम्मी है तो यह इसका बहाई है यह क्या हो जाईगा grandson या grand daughter होगी यह न यह के दादे मा होगी grand mother होगी तो यह इसके क्या हो गई यह butterfly option number two का answer होगी आपका प्लस मेनस तो दिख नहीं रहा है कि हम कैसे कर सकते दोनों सो तर्जो ऑप्शन में होता ग्रेंड डाउट और ग्रेंड सन भी होता तो इस तरह से टू कंप्लीट होगे आपका हम लोग करेंगे कुश्चन नंबर चीख है तरही बोल रहा है कि एक इस बी सिस्टर एजो है बी की सिस्टर है जो है बी की सिस्टर है जो है बी की सिस्टर है एक है जो है जो है बी की माँ है बी की माँ है सी ते बोलता है जो है बी की Secretaryietnam है आपके थिवात्त wordत्र की बी काँ ह्न पा पादर है आपके डी फादर के पॉजिटीव चीश्टर है या बी की मम्मी है ए लिए इसके मम्मी है काँ है। जो हम सिस्टर है is बी ए इसके मम्मी है वही काँ है कि मम्मी के यह भाधर है यह नाना जी यह यह उसके कौन हो गई उडह कि घ्रेट्च डाउटड रोगेए नर मुलक्डड आपके हम लोग अब मुल्स आपके हमको नंबर को करेंगे थैंक्यू झाल